Class 8 के मैथमेटिक्स में हम लोग चैप्टर नंबर 6 Compound Interest पढ़ रहे थे, जिसमें कि आज हम लोग वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आपके क्लास के ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट्स के वीडियोस आपको DAV Guru पर मिल जाएंगे। उनको देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा, जहां पर आपको हर PLAYLIST का लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप किसी भी सब्जेक्ट और किसी भी चैप्टर का वीडियो देख सकते हैं। DAV Guru को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि जितने नए वीडियोस आते हैं उसका भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नाइन्थ और टेंथ के लिए मैंने एक अलग से चैनल बना दिया है सिंपली वर्ड्स, आप इसको भी सर्च करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में भी हम लोग साथ में पढ़ाई कर सकें। सो, पहले क्वेश्चन में कहा जा रहा है donating blood is a humanitarian act. रक्तदान करना, ब्लड डोनेट करना एक बहुत ही अच्छा काम माना गया है मानवता के लिए। As per survey 16,000 blood donors are registered with Red Cross. Red Cross एक संस्था है जिसमें कि 16,000 ब्लड डोनर्स रजिस्टर्ड है। And this number of donors increases at the rate of 5% every 6 month. और डोनर्स की संख्या हर 6 महीने में 5% बढ़ जाती है। इसी के बेसिस पर आपको 3 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आपको एक एक करके तीनों का आंसर देना है। सबसे पहले क्वेश्चन में है how many donors would be there at the end of 1.5 years. डेढ़ साल के बाद कितने डोनर्स हो जाएंगे रजिस्टर्ड, ये आपको कैलकुलेट करना है। तो देखिए हर 6 महीने पर 5% का इंक्रीज होता है, तो यहाँ पर कंपाउंडिंग होगा। इनिशियली 16,000 डोनर्स रजिस्टर्ड हैं, तो उसको हम लोग P मान सकते हैं, प्रिंसिपल मान सकते हैं। तो P हो गया हमारा 16,000। उसके बाद हर 6 महीने पर 5% का इंक्रीज होता है, तो रेट हम लोग क्या लिख सकते हैं, rate can be written as 5% per half year. Her half year में, हर 6 मंथ में 5% इंक्रीज होता है, इसलिए रेट हमें ऐसे लिखना होगा। और टाइम यहाँ पर डेढ़ साल दिया गया है, 1.5 ईयर्स, तो डेढ़ साल को हाफ ईयर के हिसाब से लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर पूरी तरह हाफ ईयर के हिसाब से ही हमें कैलकुलेशन करना है। तो डेढ़ साल कितने हाफ ईयर्स हो गए, time will be equal to 1.5 years, मतलब 3 हाफ ईयर्स। डेढ़ साल में 3 हाफ ईयर्स होते हैं। अब बस हमें अमाउंट वाले फार्मूला में सबको पुट करना है और हमें पता चल जाएगा कि 1.5 ईयर्स के बाद कितने डोनर्स रजिस्टर्ड हो जाएंगे। Amount is equal to the P into one plus R by hundred raise to the power time. बस वैसे हमें पुट कर देना है। पी यानी कि इनिशियली कितने डोनर्स थे, 16,000 डोनर्स थे, इंटू 1 प्लस रेट क्या है, 5% पर हाफ ईयर बाई 100, और यहाँ पर आपका टाइम क्या है, 3 हाफ ईयर्स का टाइम आपके पास है, तो 3 लिख देते हैं। ऐसा ऐसा तो बहुत सारा क्वेश्चन आप लोग सॉल्व किए होंगे प्रीवियस वर्कशीट्स में। यहाँ पर हो जाएगा 16,000 into 21 by 20 raise to the power 3, और सॉल्व करेंगे तो आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा 18522। मतलब डेढ़ साल के बाद 18,522 डोनर्स रजिस्टर्ड हो चुके होंगे। यही आपका फर्स्ट वाले बिट के लिए आंसर हो गया। सेकेंड बिट में पूछा गया why is it important to donate blood, blood donate करना, रक्तदान करना क्यों इंपॉर्टेंट है। और थर्ड में पूछा गया है what steps would you take to encourage people to donate blood.
आप कौन से कदम उठा सकते हैं जिससे कि आप लोगों को ब्लड डोनेट करने के लिए इनकरेज कर सकें। इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको अपने मन से लिखना है। एक एग्जाम्पल हम यहाँ पर लिख दिए हैं, ऐसे भी आप लिख सकते हैं, लेकिन एग्जाम में कोशिश करें कि आप अपने वर्ड्स में इसका आंसर लिखें। ब्लड डोनेट करना इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कई सारे मेडिकल ट्रीटमेंट्स में, सर्जरीज में, इमरजेंसी कंडीशंस में ब्लड की ज़रूरत पड़ती है। ब्लड डोनेट करने से हॉस्पिटल्स में ब्लड का सप्लाई बना रहता है, जिससे कि अगर किसी पेशेंट की जान बचाने के लिए ब्लड की ज़रूरत पड़ती है तो उस ज़रूरत को पूरा किया जा सकता है। दूसरा था कि ब्लड डोनेट करने के लिए हम कैसे इनकरेज कर सकते हैं, तो इसके लिए आप कई सारे डोनेशन ड्राइव कर सकते हैं स्कूल में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, जिससे कि लोगों को डोनेट करने के लिए इन्फोर्स किया जा सके, उनको इन्फ्लुएंस किया जा सके कि ब्लड डोनेट करना क्यों इम्पोर्टेंट है। अब चलिए सेकेंड क्वेश्चन करते हैं। A town has a population of two lakh fifty thousand. एक टाउन का पॉपुलेशन ढाई लाख है। The growth rate of the population of the town is four percent per annum, और इसका ग्रोथ रेट है चार परसेंट पर एनम, मतलब हर साल चार परसेंट पॉपुलेशन बढ़ जाता है। आपको यहाँ दो क्वेश्चन आंसर करने हैं। What would be the population after three years, तीन साल के बाद कितना पॉपुलेशन होगा। And second question is what are the harmful effects of such a rapid increase in the population. Population जब इतनी तेज़ी से बढ़ता है तो उसका क्या क्या हार्मफुल इफेक्ट्स है ये आपको बताना है। पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, पता करते हैं कि तीन साल के बाद पॉपुलेशन कितना हो जाएगा। हमें क्या गिवन है, हमें इनिशियल पॉपुलेशन गिवन है that is two lakh fifty thousand. तो इसको हम लोग प्रिंसिपल की तरह ट्रीट कर सकते हैं। प्रिंसिपल हम लोग ले लेंगे टू लैख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। यहाँ पर ग्रोथ रेट भी हमें दिया गया है तो उसको हम लोग आर कंसिडर करेंगे। R is given as four percent per annum. और हमें कितने समय के बाद का पॉपुलेशन बताना है, तीन साल के बाद का पॉपुलेशन बताना है, मतलब टाइम हमारा हो गया, time will be equal to three years. Rate भी पर ईयर के हिसाब से दिया गया है, टाइम भी ईयर में दिया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई कन्वर्जन करने का जरूरत नहीं है। बस हमें अमाउंट का फॉर्मूला पे सबको पुट कर देना है। अमाउंट इज इक्वल टू क्या होता है, हम लोग को तो रटा गया है ये वाला formula. Amount is equal to होता है P into one plus rate by hundred raise to the power time. बस इसी पे पुट करेंगे, तीन साल बाद का पॉपुलेशन मिल जाएगा। P is two lakh fifty thousand, ठीक है। वन प्लस रेट कितना है भाई, रेट है four percent per annum, four by hundred raise to the power three. इसको सॉल्व करेंगे आगे, यहाँ पर आपको मिलेगा two lakh fifty thousand into, अंदर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा twenty six by twenty five, ठीक है, twenty six by twenty five. तीन बार मल्टीप्लाई होगा, तीन एक्सपोनेंट है यहाँ पे, तो twenty six by twenty five into twenty six by twenty five into twenty six by twenty five. Twenty five से ये वन और चार जीरो इतना टाइम्स में कट जाएगा, फिर ये ट्वेंटी फाइव से फोर और दो जीरो इतना टाइम्स में कट जाएगा, और फिर ये ट्वेंटी फाइव से कितने बार में कटेगा, 16 टाइम्स में ये कट जाएगा। तो यहाँ पर आपको करना है 16 into twenty six into twenty six into twenty six, इतना आप करेंगे तो आपको मिलेगा 281216। मतलब 3 साल के बाद उस सिटी का पॉपुलेशन, यही पूछा गया था ना, 3 साल के बाद उस सिटी का पॉपुलेशन 2,81,216 हो जाएगा। एक स्टेटमेंट आपको अच्छे से लिख देना है, हर क्वेश्चन में आप स्टेटमेंट लिखा कीजिएगा। यहाँ आप लिखेंगे population after 3 years is equal to इतना, बस आपको नंबर मिल जाएगा। दूसरा क्वेश्चन भी है, इसमें पूछा था कि पॉपुलेशन तेज़ी से बढ़ने से क्या-क्या हार्मफुल इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो इसका आंसर आप कुछ ऐसे लिख सकते हैं, इसको आपको अपने वर्ड्स में लिखने का कोशिश करना है। देखिए क्या-क्या हो सकता है पॉपुलेशन बढ़ने से। पॉपुलेशन बढ़ेगा तो फूड और वाटर का कमी हो सकता है, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो सकता है, ओवर क्राउडिंग, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सब हमें देखने को मिल सकता है। लोगों का रहना मुश्किल हो जाएगा पॉपुलेशन बढ़ने के कारण, इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विसेज पर प्रेशर बढ़ जाएगा और लोगों के लाइफ का क्वालिटी डाउन हो जाएगा। फाइनली हमने सभी वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। अब आपको किस वर्कशीट का सॉल्यूशन चाहिए आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जाने से पहले इस चैनल को और इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा। लेफ्ट साइड में क्लिक करके आप मैथ्स का प्लेलिस्ट ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपको हर वर्कशीट का वीडियो मिल जाएगा, और राइट साइड में क्लिक करके आप अगला वीडियो देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।